Hello everyone, welcome back to my channel. तो कल के वीडियो में मैंने आपको जो आपकी पोएम नंबर फर्स्ट है रिस्क वो पढ़ाई थी, राइट। सो आज हम आपकी पोएम नंबर जो सेकंड है माय गुड राइट फ्रेंड, ये वाली पोएम आपको पढ़ाने जा रही हूँ। तो इसका, इसकी समरी बता देती हूँ मैं आपको, राइट। सो इसकी समरी है कि जो पोइट है उसकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है, वो बहुत ज़्यादा गरीब है, तो वो अपने जो रिलेटिव्स हैं, अपने जो फ्रेंड्स हैं, उनसे हेल्प मांगता है, ओके। बट उसको जो उसके एडवर्सिटी में, उसके डिफ़िकल्ट टाइम्स में उसको सब मना कर देते हैं। एडवाइस तो उसको सब देते हैं बट उसको हेल्प करने से मना कर देते हैं। तो फिर अब पोइट हेल्प लेता है अपने राइट हैंड का। तो इस पोएम में राइट हैंड का मीनिंग है हार्ड वर्क, ओके। तो फिर उसकी कंडीशंस है वो सही होने लगती है। तो चलिए पोएम स्टार्ट करते हैं।
I fell into grief and began to complain. I looked for a friend, but I sought him in vain. Companions were shy and acquaintance were cold. They gave me good counsel, but dreaded their gold.
I fell into grief मतलब ग्रीफ मतलब दुख, okay. Fell into mean situation में होना। तो जो पोइट है वो परेशानी की स्थिति में है, परेशान है पोइट और वो कंप्लेन करता है। I looked for a friend but I sought him in vain. अब जो पोइट है वो अपने जो फ्रेंड है उन, उनकी हेल्प लेता है, फ्रेंड्स को ढूंढता है बट कोई उसको ऐसा फ्रेंड नहीं मिला है जो उसकी हेल्प करे। वेन मीन्स व्यर्थ मीन्स, बट उसकी जो ये जो ढूंढना है वो सब व्यर्थ है बिकॉज कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए विलिंग नहीं है। Companions were shy and acquaintance were cold. जो उसके कंपेनियंस हैं, जो उसके फ्रेंड्स हैं, वो सब शाय हैं। शाय का मीन्स कोई हेल्प करने के लिए तैयार नहीं है। और जो उसके एक्वेंटेंस हैं, एक्वेंटेंस मीन्स उसके जो परिचित लोग हैं, उसके जो जानकार लोग हैं, वो सब भी कोल्ड। कोल्ड का मीनिंग है अनफ्रेंडली, जो, जो, जो मतलब समझते नहीं है, कंडीशन को समझ रहे नहीं है। तो उसकी अब कोई भी, उसके जो फ्रेंड्स हैं, उसके जो रिलेटिव्स हैं, कोई भी उसकी हेल्प करने, हेल्प करने नहीं चाहते, okay. They give me good counsel but dreaded their gold. अच्छे सलाह तो सब दे रहे हैं बट उसको कोई भी, जो पोइट है वो बहुत ज़्यादा पुअर है इस पोएम में, राइट। सो उसको सलाह तो सब दे रहे हैं, एडवाइस तो सब दे रहे हैं बट उसकी कोई हेल्प नहीं कर रहा। उसको कोई ड्रेडेड देयर गोल्ड का मीनिंग है पैसे उधार देना, बट उसको कोई पैसे नहीं दे रहा, राइट। सो इस, सो इसका मीनिंग ये है कि जो पोइट है तो उसके जो फेयर वेदर फ्रेंड्स हैं, फेयर वेदर फ्रेंड्स का मीनिंग है जो सुख में साथ रहने वाले फ्रेंड्स हैं, वो है जो अब वो उसके जो एडवर्सिटी के टाइम में उसकी कोई हेल्प नहीं कर रहा है, उसको सब उसको हेल्प के लिए मना कर रहे हैं, right.
Them go, I exclaimed. I have a friend at my side to lift me and aid me, whatever betide. To trust to the world is to build on the sand. I'll trust but in heaven and my good right hand.
Them go, I exclaimed. तो अपनी जो ये कंडीशन है इससे परेशान होके जो पोइट है वो बोलता है कि सबको जाने दो, सब कोई भी उसकी हेल्प नहीं कर रहा, तो उसने अपना माइंड बनाया है कि सबको जाने दो, अभी मेरे पास एक मेरे साइड एक मेरे पास एक फ्रेंड है जो मेरी हेल्प करेगा, जो, जो मुझे नहीं छोड़ेगा इस टाइम पे, ओके।
टू लिफ्ट, uh, कोई है जो, जो मुझे लिफ्ट करेगा, मुझे सपोर्ट करेगा, मेरी हेल्प करेगा। वट एवर बिटाइड, बिटाइड का मीन्स कुछ भी हो, चाहे कुछ भी हो, अभी भी मेरे पास एक फ्रेंड है जो मेरी हेल्प करेगा। To trust to the world is to build on the sand. इस दुनिया पे ट्रस्ट करना, इस, अ, लोग, अ, मीन्स लोगों पे विश्वास करना तो, अ, मिट्टी पे महल बनाने जैसा है। जो, अ, क्योंकि मिट्टी पे, अ, जो महल बनाना, जो नींव बनाते हैं वो, वो कमज़ोर होती हैं। तो, अ, मीन्स जो, जो ट्रस्ट हम वर्ल्ड पे कर रहे हैं, लोगों पे कर रहे हैं, वो ज़्यादा दिन तक नहीं टिकता है। सो, अ, क्या डिसाइड करता है पोइट अब? I trust but in heaven. Heaven का मीनिंग होता है स्वर्ग, बट, uh, इस कॉन्टेक्स्ट में हेवन का मीनिंग है गॉड। ओके, वो अब ट्रस्ट करेगा गॉड पे और अपने, uh, अपने राइट हैंड पे। अपने राइट हैंड का मीनिंग है यहाँ पे हार्ड वर्क पे। तो पोइट डिसाइड करता है कि मैं अब हार्ड वर्क करूँगा। Okay,
My courage revived in my fortune's despite, and my hand was as strong as my spirit was light. It raised me from sorrow, it saved me from pain, it fed me and clad me again and again.
Courage revived, courage की मीन-, करेज का मीनिंग है, अ, साहस, हिम्मत। तो जो पोइट है उसको खुद पे ट्र-, वो खुद पे ट्रस्ट करने लगता है, वो हार्ड वर्क करना स्टार्ट करता है, तो उसका, उसकी हिम्मत वापस आती है। इन माई फॉर्चून्स डिस्पाइट, उसका fortunes means luck, luck, luck साथ में नहीं होने पे भी वो खुद पे ट्रस्ट करता है, तो उसकी जो करेज है वो, वो वापस, वो खुद पे ट्रस्ट करने लगता है। And my hand was as strong as my spirit was light. Spirit का मीनिंग है मन, तो उसका जो मन हल्का होता है, मन खुश होता है, जैसे, जैसे कि जैसे वो, अ, वो बढ़ता जाता है, वो हार्ड वर्क कर रहा है, तो उसका हाथ मजबूत होना का मीन्स है कि, अ, वो फाइनेंशियली प्रोग्रेस कर रहा है। तो जैसे वो फाइनेंशियली प्रोग्रेस कर रहा है तो उसका जो स्पिरिट है वो लाइट हो रहा है। इसका मीनिंग है, लाइट का यहाँ पर मीनिंग है हैप्पी। तो वो खुश हो रहा है कि, अ, उसकी जो हार्ड, जब सबने उसको हेल्प करने से मना कर दिया तो वो हार्ड वर्क कर रहा है, तो उसको हार्ड वर्क पे कर रहा है, right. It raised me from sorrow, it saved me from pain, it fed me and clad me again and again. तो अब वो हार्ड वर्क कर रहा है। जब इट का मीनिंग यहाँ पर है हार्ड वर्क और सेल्फ कॉन्फिडेंस, तो जब उसको सबने मना कर दिया तो उसके हार्ड वर्क ने और उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस ने उसको दुखों से, उसको सोरो से उठाया और उसको, अ, पेन से, दुखों से बचाया, दुखों से बचाया उसको, और उस, उसके हार्ड वर्क ने ही उसको खिलाया, उसको कपड़े दिए बार बार जब भी उसको ज़रूरत थी। तो, अ, इसका मतलब है कि, अ, पोइट बताना चाह रहा है कि हम लोगों को अपने हार्ड वर्क पे, अप-, खु-, खुद पे ट्रस्ट करना चाहिए, ना कि वर्ल्ड पे। तो हम अगर चाहें, अ, तो हम कुछ भी कर सकते हैं अगर हम, अ, उसके लिए हम हार्ड वर्क करते हैं तो, राइट।
Who had, had left me came back everyone, and darkest advisers looked bright as the sun. I need them no more as they understand. I thank thee, I trust thee, my good right hand.
तो अब क्या होता है, जब पोइट की फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छी होने लगती है, वो हार्ड वर्क करता है, तो, अ, the friends who had left me came back everyone. तो उसके जो फ्रेंड्स थे, जो, जिन्होंने फेयर वेदर फ्रेंड्स थे, जिन्होंने उसको पहले हेल्प करने से मना कर दिया था, वो सब उसके पास वापस आते हैं। And the darkest advisers looked bright as the sun. और उसके जो, डार्केस्ट एडवाइजर्स हैं, जो, जो लोग थे जो सिर्फ उसको एडवाइस दे रहे थे, वो सब भी वापस आते हैं, वो, वो भी एकदम चमकने लगते हैं, उसके सामने आ, आते हैं अचानक से। I need them no more at they all, as they all understand. तो पोइट बोलता है कि अब मेरे को उनकी कोई ज़रूरत नहीं है ये, एंड और ये बात वो, वो भी समझते हैं जो मेरे फेयर वेदर फ्रेंड्स हैं। I think I thank the I thank thee, I trust thee my good right hand. तो पोइट बोलता है कि मैं अब वो किसी पे भी ट्रस्ट नहीं करता है, सिर्फ अपने राइट हैंड पे। राइट हैंड का मीनिंग यहाँ पर है हार्ड वर्क से, राइट। सो इस पोएम का सेंट्रल आइडिया ये है कि we should not rely on others, we should have trust on ourselves, we should believe in God, and this is our hard work which is going to pay us ultimately, right.